नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं आज की पंद्रह बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, बिहार एसटीईटी का नोटिफिकेशन जारी, आज से करेंगे आवेदन। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना ने माध्यमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। बिहार एसटीईटी के लिए आवेदन आज से शुरू किया जा सकेगा। शिक्षक बनना चाह रहे युवा आज से B S E B S T E T dot com पर जाकर आवेदन कर सकेंगे। आवेदन की अंतिम तिथि 23 अगस्त 2023 तय की गई है। पेपर एक के तहत हिंदी, उर्दू, बंगला, मैथिली, संस्कृत, अरबी, फारसी, भोजपुरी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, शारीरिक शिक्षा, संगीत, ललित कला, नृत्य व विशेष विद्यालय अध्यापक और पेपर दो के तहत हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी, संस्कृत, बंगला, मैथिली, मगही, अरबी, फारसी, भोजपुरी, पाली, प्राकृत, गणित, भौतिकी विज्ञान, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान, वाणिज्य, कंप्यूटर साइंस, कृषि व संस्कृत के विषयों के शिक्षक के लिए परीक्षा होगी। सामान्य आर्थिक रूप से कमजोर, सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष और महिला उम्मीदवारों को आवेदन शुल्क नियमानुसार चुकाना होगा। केवल एक पेपर के लिए या पेपर दो के लिए नौ सौ साठ रुपये, पेपर एक और पेपर दो दोनों के लिए चौदह सौ चालीस रुपये। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और दिव्यांग वर्ग के पुरुष व महिला उम्मीदवार को शुल्क का भुगतान नियमानुसार करना होगा। केवल पेपर एक या पेपर दो के लिए सिर्फ सात सौ साठ रुपये, पेपर एक और पेपर दो दोनों के लिए ग्यारह सौ चालीस रुपये। बिहार में बाढ़ का संकट, बागमती, गंगा नदी समेत कई नदियां उफान पर। नेपाल और बिहार में हो रही भारी बारिश की वजह से राज्य की नदियां उफान पर है। इससे उत्तर बिहार के जिलों में निचले इलाकों में बाढ़ का संकट पैदा हो गया है। बागमती, कमला बलान, भूतही बलान और ललबकिया नदी मंगलवार को ही खतरे के निशान के ऊपर पहुंच गई है। अगले 24 से 48 घंटे गंगा, गंडक और अधवारा के भी लाल निशान पार कर जाने की संभावना है। इन सारी नदियों का जलस्तर अगले कुछ घंटों में और तेजी से बढ़ने का अनुमान है। कोसी के वीरपुर बराज का जलस्तर इस साल के सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गया। केवल 24 घंटे के अंदर साठ हजार क्यूसेक से अधिक ज्यादा पानी बढ़ गया, जबकि गंडक नदी का जलस्तर वाल्मीकि नगर बराज पर लगभग चालीस हजार क्यूसेक तक बढ़ा। दोनों स्थानों पर इतना जलस्तर बढ़ ही रहा है। बागमती एवं कमला बलान का जलस्तर 24 घंटे में सवा दो मीटर से अधिक बढ़ गया, जबकि भूतही बलान के जलस्तर में 24 घंटे के एक मीटर से अधिक और ललबकिया के जलस्तर में डेढ़ मीटर की बढ़ोतरी दर्ज की गई।
बिहार के इन जिलों में आज होगी भारी बारिश, मौसम विभाग का ऑरेंज व येलो अलर्ट। बिहार के 12 जिलों में बुधवार को अत्यंत भारी बारिश हुई, जिसका असर आम जनजीवन पर देखने को मिला। पूर्णिया के रुपौली में 24 घंटे में 270 मिमी बारिश हुई। इस बीच मौसम विभाग की ओर से गुरुवार को चार जिलों किशनगंज, अररिया, मधु मधुबनी और सुपौल में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई। राज्य में बारिश की कमी का आंकड़ा बत्तीस प्रतिशत तक पहुंच गया है। किसानों के लिए खुशखबरी, मशरूम की खेती करने के लिए बिहार सरकार देगी 10 लाख रुपए तक का अनुदान। मशरूम की खेती करने वालों के लिए सुनहरा मौका है। बिहार सरकार एकीकृत बागवानी मिशन योजना के तहत मशरूम की खेती करने पर 50 प्रतिशत तक का अनुदान देती है। राज्य सरकार ने इसके लिए उत्पादन की इकाई लागत 20 लाख रुपए तक की है, यानी 50 प्रतिशत सब्सिडी, यानी किसानों को 10 लाख रुपए का अनुदान मिलेगा। खास बात इसमें यह है कि खेती करने के लिए किसान बैंक से लोन भी ले सकते हैं। इस योजना से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए या आवेदन करने के लिए आपको बागवानी की official website H T T P S dot horticulture dot Bihar dot government dot in पर जाना होगा। किसान मशरूम की खेती से बढ़िया कमा सकते हैं। दरअसल मशरूम से चिप्स, पापड़, पाउडर समेत कई अन्य उत्पादन बनाए जा सकते हैं। इसके सामान कीमत सात सौ रुपये किलो है। सड़क पर कचरा फेंकने वाले सावधान, पकड़े गए तो रेड लिस्ट में होंगे शामिल, मुकदमा भी चलेगा। राजधानी पटना में सड़क पर गंदगी फैलाने वाले सड़क शत्रुओं के लिए नगर निगम ने एक और कठोर कदम उठाया है। पकड़े जाने पर अभी तक पाँच सौ रुपए का जुर्माना वसूला जाता था, लेकिन अब सिर्फ जुर्माना ही नहीं बल्कि वसूला जाएगा, बल्कि ऐसे लोगों को लाल सूची में भी डाला जाएगा। ऐसे लोगों पर सीआरपीसी की धारा 133 के तहत कार्रवाई की जाएगी। उनकी सूची अनुमंडल दंडाधिकारी के न्यायालय को भेजी जाएगी, वहां बॉन्ड भरवाया जाएगा और जरूरत पड़ी तो लोक संपत्ति विरूपण अधिनियम के तहत मुकदमा भी दर्ज होगा। वर्तमान समय में नगर निगम कर्मियों एवं स्मार्ट सिटी के तहत गए कैमरों से सैकड़ों शत्रुघ्नों की पहचान कर उनसे जुर्माना वसूला जा रहा है। अब इनकी एक सूची भी तैयार होगी। इसके बाद सूची अनुमंडल दंडाधिकारी के पास भेजी जाएगी। सूची में शामिल सड़क शत्रुघ्नों पर सीआरपीसी की धारा 133 के तहत शहर के गंदा करने के मामले में कार्रवाई होगी। बिहार में फिर लंपी वायरस की दस्तक, कई जिलों में मवेशी बीमार, जांच के लिए बाहर भेजे गए सैंपल। बिहार में एक बार फिर लंपी वायरस ने पैर पसारने शुरू कर दिए हैं। मानसून की बारिश के बाद मच्छरों की संख्या बढ़ने से इस बीमारी से ग्रसित पशुओं की संख्या में इजाफा हुआ है। कई जिलों में इसकी शिकायत आने के बाद पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग ने 108 संक्रमित पशुओं का सैंपल जांच के लिए भोपाल और कोलकाता भेजा है। विभाग का कहना है कि सैंपल की जांच रिपोर्ट आने के बाद ही लंपी स्किन सदृश बीमारी की पुष्टि की जा सकती है। इस बीमारी से मवेशी को बीमार होने की शिकायत एक दर्जन जिलों में आई है। इनमें नालंदा, सहरसा, मधुबनी, बेगूसराय, छपरा, सिवान, सुपौल, गया, औरंगाबाद, नवादा, कैमूर, सीतामढ़ी आदि शामिल है। लंपी के लक्षण की शिकायत आने के बाद पशु चिकित्सक बीमार मवेशी का इलाज शुरू कर देते हैं। निःशुल्क दवा वितरण के साथ ही पशुपालकों को सलाह दी जा रही है। मुख्यालय से टीम भेजकर ऐसे मवेशी का सैंपल भी लिया जा रहा है। जांच के लिए सैंपल भोपाल स्थित लैब भेजे जा रहे हैं। पशु चिकित्सकों का कहना है कि ऐसे लक्षण वाले पशुओं का इलाज मानक के अनुसार किया जा रहा है। इससे बचाव के लिए जनवरी 2023 से टीकाकरण जारी है। जिन पशुओं को टीका लग चुका है उनके गंभीर होने का खतरा नहीं है। साइबर फ्रॉड के शिकार लोगों के लिए गुड न्यूज, पैसे होंगे वापस। बिहार में साइबर फ्रॉड के शिकायत लोगों को उनका धन वापस होगा। करीब 20.55 करोड़ रुपए पीड़ितों को वापस दिलाया जाएगा। ये राशि विभिन्न बैंकों के सहयोग से पीड़ितों के खातों में वापस की जाएगी। राज्य में 26 फरवरी 2023 से साइबर ठगी के शिकार लोगों को national cyber crime reporting portal helpline number 1930 call centre के माध्यम से शिकायत दर्ज की जा रही है। फरवरी 2023 के पूर्व एवं बाद के दिनों में दर्ज शिकायतों के आधार पर बैंकों में होल्ड कराई राशि को वापस करने की दिशा में पहल शुरू की गई है। बिहार बोर्ड का बड़ा फैसला, अब नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों के अभिभावकों को स्कूल जाने का देना होगा शपथ पत्र। नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थी प्रतिदिन स्कूल जा रहे हैं या नहीं, इसके लिए अब अभिभावकों को शपथ पत्र देना होगा। बिहार बोर्ड ने इसे लेकर सभी स्कूलों को सोमवार को शपथ पत्र भेजा। स्कूल अभिभावकों से शपथ पत्र भरवा कर उन शपथ पत्र को वापस बिहार बोर्ड को भेजेंगे। शपथ पत्र से अभिभावकों को ये सुनिश्चित करना होगा कि उनके बच्चे हर दिन स्कूल जा रहे हैं। बिहार बोर्ड ने नौवीं से बारहवीं तक की कक्षा में पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य कर दी है। तेरह से पंद्रह अगस्त के बीच चलेगा हर घर तिरंगा अभियान। डाकघर से होगी राष्ट्रीय ध्वज की बिक्री, इतने रुपए होंगे कीमत। केंद्रीय सरकार की ओर से हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत देश के दूर दूर के कोने तक राष्ट्रीय ध्वज पहुंच सके, ये सुनिश्चित करने के लिए सरकार की ओर से भारतीय डाक विभाग को काम सौंपा गया है। पिछले साल भारत सरकार ने आजादी का अमृत महोत्सव के तत्वाधान में हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत की और डाक विभाग ने इस अभियान को अंतिम छोर तक पहुंचाया। इस साल भी सरकार 13 से 15 अगस्त के बीच हर घर तिरंगा अभियान का आयोजन कर रही है। गौरतलब हो कि केंद्र सरकार ने लोगों के दिलों में देशभक्ति की भावना और भारत की यात्रा के लिए गर्व की भावना पैदा करने के लिए पिछले साल हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत की थी। ये अभियान 2022 में काफी सफल रहा और इसके बाद फिर से हर घर तिरंगा फहराने की तैयारी जोर शोर से चल रही है।
पटना में ट्रैफिक नियम और हुए सख्त, वाहन चलाते मोबाइल चलाते हुए फोन पर बात की तो देखा होगा देना होगा पाँच हजार, आज से नियम लागू। पटना में जब से सड़कों पर ट्रैफिक नियमों का पालन कराने के लिए कैमरे के उपयोग शुरू किया गया है, तब से ही यातायात में काफी सुधार नजर आने लगा है। अब पटना की ट्रैफिक पुलिस के नियमों में सख्ती बरतने का फैसला किया है। अब तक बिना हेलमेट पहने बाइक चालकों पर भी कैमरे की नजर लगी रहती थी। अब ये कैमरे उन लोगों को भी पकड़ेगा जो कार, बाइक या ऑटो या ई रिक्शा का अन्य वाहन चलाने के दौरान मोबाइल पर बात करते हैं। ऐसे करते हुए अगर आप सीसीटीवी में कैद हो रहे हैं या ट्रैफिक पुलिस से पकड़ लिया तो पाँच हजार रुपए का चालान कट जाएगा। चालान की राशि तीन माह के अंदर जमा करनी होगी। पटना में पहली बार वाहन चालक के दौरान मोबाइल से बात करने पर जुर्माना लगेगा। इससे पहले पटना में ट्रैफिक के इस नियम का पालन नहीं हुआ था। ये नियम केवल वाहन चलाने वाले पर लागू होगा। वाहन के पीछे बैठने चालान लोगों पर होगा जो वाहन चला रहे हैं। ट्रैफिक एसपी पूरन कुमार झा ने बताया कि लोगों को ऐसे हादसों से बचाना है जो मोबाइल पर बात करने के कारण होते हैं। बीसीईसीबी ने मेडिकल कॉलेजों में नामांकन के लिए पहली मेधा सूची जारी की, दिव्यांशु झा को पहली रैंक। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद ने राज्य के मेडिकल कॉलेजों में नामांकन के लिए पहली मेधा सूची जारी कर दी है। मेधा सूची के अनुसार इस बार 720 में से छह सौ इक्यानवे अंक प्राप्त करने वाले छात्र दिव्यांशु झा को पहली रैंक मिली है। वो दूसरे स्थान पर स्नेहिल आनंद व तीसरे स्थान पर सौम्य सिद्धार्थ रहे हैं। पिछले साल ने से इस बार कट ऑफ बढ़ गया है। 2022 में बीसीईसीईबी की ओर से जारी मेधा सूची में 720 में से छह सौ छियासी अंक प्राप्त करने वाले छात्र धर्मवीर कुमार यादव को पहली रैंक मिली थी। फिर 2022 में सबसे कम कट ऑफ अंक था। इससे पहले 2021 में 720 में से 705 अंक हासिल करने वालों को पहला स्थान मिला था। वहीं 2020 में 720 में से छह सौ छियानवे अंक प्राप्त करने वाले का पहला स्थान था। वर्ल्ड कप का नया शेड्यूल, नौ मैचों की तारीखें बदली। भारत पाक मैच 14 अक्टूबर को, इंग्लैंड पाकिस्तान अब 11 नवंबर को कोलकाता में भिड़ेंगे। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने वनडे वर्ल्ड कप 2023 का नया शेड्यूल जारी कर दिया है। अपडेट शेड्यूल में नौ मुकाबलों की तारीखें बदली गई है। भारत पाकिस्तान मैच अब 14 अक्टूबर को अहमदाबाद में ही खेला जाएगा। वहीं 12 नवंबर को कोलकाता में होने वाले पाकिस्तान इंग्लैंड मैच अब 11 नवंबर को होगा। टीम इंडिया ग्रुप स्टेज में अपना आखिरी मैच 11 नवंबर को नीदरलैंड के खिलाफ खेलने वाली थी, लेकिन ये मैच अब 12 नवंबर को बेंगलुरु में होगा। भारत में अक्टूबर नवंबर में 46 दिन तक वनडे वर्ल्ड होगा, जिसमें 48 मैच खेले जाएंगे। पहले मैच 5 अक्टूबर को पिछले वर्ल्ड कप की विजेता और उप विजेता इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच अहमदाबाद में होगा। 12 नवंबर को ग्रुप स्टेज के 45 मैच होंगे। 15 और 16 नवंबर को दो सेमीफाइनल और 19 नवंबर को अहमदाबाद में फाइनल खेला जाएगा।
इस बार दो दिनों के फेर में फंसा रक्षाबंधन, जाने किस दिन मनेगी राखी। पिछले साल की तरह इस बार रक्षाबंधन दो दिनों के फेर में फंसा है। भद्रा के कारण ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही है। सावन पूर्णिमा 30 अगस्त बुधवार को ले है, लेकिन भद्रा की वजह से 30 अगस्त को दिन में राखी बांधने का शुभ समय नहीं है। महावीर सहित कई अन्य पंचाओं के अनुसार भद्रा समाप्ति के बाद शुद्ध पूर्णिमा में 30 अगस्त की रात से लेकर 31 अगस्त की सुबह सात बज के सैंतालीस मिनट तक रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना सर्वोत्तम है। हालांकि औदिक पूर्णिमा के अनुसार 31 की सुबह से लेकर शाम तक बहन भैया को राखी बांध सकती है।